Hey everyone, this is Sajal Joshi और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो हमारा चैप्टर चल रहा था, चैप्टर नंबर थ्री एलपीजी। ये इसका पार्ट टू वीडियो है। फर्स्ट पार्ट इसका ऑलरेडी कवर्ड है, तो वो जो उसकी प्लेलिस्ट है वो पूरी बना दी है, वहां से जाके आप चेकआउट कर लेना। सेकेंडली यार इसके जो नोट्स की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन पे दे रखी है, तो वहां से जाके आप उसको देख लेना। एंड इस वीडियो में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं जो हमारा पहला एल आता है लिबरलाइजेशन। मतलब काफी मैं बोलूंगा ज्यादा बड़ा तो नहीं है, बट हाँ अच्छा खासा टॉपिक है। तो इस वीडियो में हम लोग इसको ए टू जेड निपटाएंगे इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं।
कहते तू होता कौन है कहने वाला, कहते कौन बातें तेरी सुनने वाला, मुझको ना लेना देना इससे जितने नकली बैठे घर पे सबको एक साथ किया डिसमिस किया डिसमिस, सबको एक साथ किया डिसमिस।
तो यार इससे प्रीवियस वीडियो में हमने ओवरव्यू लिया था कि क्या होता है लिबरलाइजेशन, क्या होता है प्राइवेटाइजेशन और क्या होता है Globalisation, ऊपर ऊपर से समझा था। अब इस वीडियो में हम लोग डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं लिबरलाइजेशन के बारे में। देखो लिबरलाइजेशन जो टर्म है उसमें एक वर्ड आ रहा है लिबरल। लिबरल मतलब होता है किसी भी चीज को फ्री करना या फ्रीडम प्रोवाइड करना। अब यहाँ पे किस फ्रीडम की बात हो रही है? उस फ्रीडम की बात हो रही है जितने भी आपने रेस्ट्रिक्शंस लगा के रखे हैं, जितने भी आपने रेगुलेशंस लगा के रखे हैं प्राइवेट सेक्टर के ऊपर या इंडस्ट्रीज के ऊपर, उसको रिमूव करने की यहाँ पे या फ्री करने की बात करी जा रही है। देखो हमें पता है 1991 से पहले प्रीवियसली क्या होता था, बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे। आपको नई इंडस्ट्री सेटअप करनी होती थी तो भी आपको लाइसेंस चाहिए, आपको एक्सपेंड करना है तो भी लाइसेंस चाहिए, आपको डाइवर्सिफाई करना है तो भी लाइसेंस चाहिए। सेकेंडली इंपोर्ट ड्यूटीज और एक्सपोर्ट ड्यूटीज भी लगाई जाती थी, यानी टैक्सेस लगाया जाता इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करने में। तो कहीं ना कहीं इस वजह से हमारी इकोनॉमी की जो ग्रोथ है वो बहुत ज्यादा हैम्पर हो रही थी या रुक रही थी, जिस वजह से लिबरलाइजेशन लाया गया। तो देखो क्या लिखा है, previously restrictions in area of licensing लगाए गए थे, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट में रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे, and dealing in foreign exchange. Foreign exchange मतलब जो डॉलर्स के टर्म्स होते हैं, तो गवर्नमेंट ने यहां पे भी काफी सारे रेस्ट्रिक्शंस लगा रखे थे, ठीक है। अब जो मेन डेफिनेशन आती है वो आती है liberalisation means removal of entry and growth restrictions on the private sector. जितने भी आपने रेस्ट्रिक्शंस और जितने भी आपने लाइसेंसेस लगा रखे हैं जिस वजह से प्राइवेट सेक्टर ग्रो नहीं कर पा रहा है, उन सबको हटाने की बात करी गई लिबरलाइजेशन के अंदर। So this is the main definition which you have to write, ठीक है। अब इसके अंदर क्या हुआ ना, इसके अंदर गवर्नमेंट ने बोला कि अब आप फ्रीली रन कर सकते हो, आपको पूरी फ्रीडम प्रोवाइड करी है, आपको जो गुड्स प्रोड्यूस करने हैं करो, आपको जो भी प्राइसेस सेट करना है करो, गवर्नमेंट बीच में इंटरफेयर नहीं करेगी। यानी यहां पे हम बोल सकते हैं कि market forces of demand and supply के बेसिस पे किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस सेट करा जाता था। यानी पहले क्या होता था, गवर्नमेंट सेट करके देती थी कि इस प्रोडक्ट का इतना ही प्राइस रहेगा, बट बाद में जिसकी जितनी डिमांड है, जिसकी जितनी सप्लाई है और जितना प्राइस निकल के आ रहा है उस बेसिस पे करा गया। तो यहां पे भी यही बोला है, under this business is allowed to run freely and there is freedom to fix prices, यानी आप खुद अपने प्राइसेस यहां पे सेट अप कर सकते हो, राइट। तो ये था जनरल में लिबरलाइजेशन की जितने भी रेस्ट्रिक्शंस हैं ग्रोथ के ऊपर लगा रखे हैं अपने प्राइवेट सेक्टर की और इंडस्ट्रीज की, उसको हटाने की बात करी गई लिबरलाइजेशन के अंदर। आप इसको नोट कर लो, मैं एक सेकंड के लिए हट जाता हूं।
तो ये तो हमने पढ़ लिया लिबरलाइजेशन का बेसिक मतलब क्या होता है। अब हमारे पास जो टॉपिक आता है वो ये पूछता है कि भैया इसको लाने का पर्पस क्या था या मेन रीजन क्या था। बहुत बेसिक सा है। सबसे पहला, to unlock the economic potential, यानी अभी तक हमने अपनी इकोनॉमी को बांध के रखा हुआ था, हम नई इंडस्ट्री सेटअप होने नहीं देते थे, बहुत ज़्यादा लाइसेंसेस लगा के रखते थे, एमएनसीज को इन्वेस्ट नहीं करने दे रहे थे, जिस वजह से अभी तक हमने अपने पोटेंशियल को रियलाइज ही नहीं करा कि हम कितना ग्रोथ कर सकते हैं अगर ये सारे रिस्ट्रिक्शंस हम लोग हटा दें। तो इसी पोटेंशियल को रियलाइज करने के लिए, अनलॉक करने के लिए ये लाया गया था लिबरलाइजेशन। क्या लिखा है? To unlock the economic potential of the country by encouraging the private sector and MNCs to invest and expand. वो इन्वेस्टमेंट्स करे और एक्सपेंड हो और हम कितना ग्रोथ अचीव कर सकते हैं उसको अनलॉक करने के लिए लिबरलाइजेशन लाया गया था। Second, to increase efficiency by introducing competition. देखो ऑब्वियसली बात है, अब नई नई इंडस्ट्री सेटअप होंगी तो कंपटीशन बढ़ेगा ही, और जहां पे कंपटीशन बढ़ गया वहां पे आपको अपने आप को इंप्रूव करना ही पड़ेगा एट एनी कॉस्ट, वरना आप सर्वाइव नहीं कर सकते। तो जब नई नई इंडस्ट्रीज, सपोज कर लो पहले सिर्फ एक ही इंडस्ट्री है, अब वहां पे पांच इंडस्ट्री आ गई जो सेम प्रोडक्ट बना रही है, तो ऑब्वियसली बात है आपको अपने यूएसपी लाने के लिए कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट्स करते रहने पड़ेंगे, एफिशिएंसी को इंक्रीज करता रहना पड़ेगा। तो अपनी इकोनॉमी में ऑब्वियसली बात है एफिशिएंसी इंक्रीज करने के लिए लाया गया। इससे क्या होगा, बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन इंक्रीज होगा एंड हमारी इकोनॉमी की एफिशिएंसी बहुत अच्छी हो जाएगी, राइट। तो ये दो बेसिक पर्पस थे लिबरलाइजेशन को लाने के। अब हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो है जो इसके अंदर रिफॉर्म्स लाए गए थे या चेंजेस लाए गए थे लिबरलाइजेशन के अंदर, उसको हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस कर लेते हैं। तब तक आप इसको नोट कर लो। तो अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं जो रिफॉर्म्स इसके अंदर लाए गए थे या चेंजेस इसके अंदर लाए गए थे लिबरलाइजेशन के अंदर। पांच मेजर हैं और काफी इंपॉर्टेंट है। पहले एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं। सबसे पहला है इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स, यानी ये रिफॉर्म्स या चेंजेस हम लाए थे इंडस्ट्री से रिलेटेड। आपको पता ही होगा यार, पहले बहुत सारे लाइसेंसेस लगते थे तो उसको कहीं ना कहीं इसके अंदर रिड्यूस करा गया। तो रिलेटेड टू इंडस्ट्रीज हम लोग इसमें बात करने वाले हैं जो रिफॉर्म्स हम लोग लाए थे। सेकेंड, फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स, यानी रिलेटेड टू फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, जितने भी हमारे बैंकिंग सिस्टम के बैंक्स वगैरह होते हैं उससे रिलेटेड भी हम लोग कुछ चेंजेस लाए थे, वो हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे, यानी रिलेटेड टू बैंक्स या हम बोल सकते हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। उसके बाद तीसरा हम लोग लाए थे टैक्स रिफॉर्म्स, यानी हमने कुछ चेंजेस करे थे अपने टैक्स स्ट्रक्चर में जो गवर्नमेंट लगाती है टैक्स, जो एक जनरल टैक्स होता है जो गवर्नमेंट को हमें कंपलसरी पेमेंट करनी होती है, तो उसके स्ट्रक्चर में भी कुछ चेंजेस लाए थे। तो स्ट्रक्चर ऑफ टैक्स को भी हमने चेंज करा था इसके अंदर। फोर्थ था फॉरेन एक्सचेंज रिफॉर्म्स, यानी करेंसी से रिलेटेड हम कुछ रिफॉर्म्स लेकर आए थे, यानी डॉलर और जितनी भी अलग-अलग कंट्रीज के जो करेंसीज हैं उससे रिलेटेड भी हम लोग कुछ रिफॉर्म्स लेकर आए थे, यानी रिलेटेड टू करेंसीज या एक्सचेंज रेट से रिलेटेड हम लोग रिफॉर्म्स लेकर आए थे। उसके बाद trade and investment policy reforms, यानी हमने पहले इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में बहुत ज़्यादा ड्यूटीज लगा रखी थी, यानी जिस वजह से ट्रेड बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्टेड था, तो इसके अंदर हम काफ़ी सारे रिफॉर्म्स लेकर आए थे। तो रिलेट करते हैं इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट और जितने भी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड रिफॉर्म्स थे वो इसके अंदर आए गए। तो ये कुछ रिफॉर्म्स लाए थे हम लोग लिबरलाइजेशन के अंदर, यानी इंडस्ट्री से रिलेटेड जो जो हम लोग चेंजेस लाए थे।
जिसमें सबसे पहला हमारे पास था रिडक्शन इन इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग, यानी 1991 से पहले कोई भी इंडस्ट्रीज को अगर सेटअप होना पड़ता था तो उसको लाइसेंसेस की रिक्वायरमेंट पड़ती थी या एक्सपेंड होने के लिए भी। तो इस वजह से काफी सारे इंडिविजुअल्स ना जब इंडस्ट्रीज खोलना चाहते थे तो उनके माइंड में ये चीज चलती थी कि अगर हम खोलेंगे तो हमें बहुत सारे लाइसेंसेस के झमेले में फंसना पड़ेगा, जिस वजह से वो लोग नहीं खोलते थे और मेजोरिटी जो हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर की ग्रोथ थी वो रुक रही थी। तो ये चीज गवर्नमेंट ने रियलाइज करी एंड उन्होंने ये बोला कि अगर आपको अब कोई भी इंडस्ट्री खोलनी है आपको कोई भी लाइसेंसेस की रिक्वायरमेंट नहीं है एक्सेप्ट फॉर 18 इंडस्ट्रीज। उसके बाद उसको 5 इंडस्ट्रीज में बोल दिया गया, यानी अगर आपको 5 इंडस्ट्रीज जो अभी हम डिस्कस करेंगे उसके अलावा कोई भी इंडस्ट्री आपको खोलनी है तो आपको कोई भी लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो यही बोला है, इसने क्या करा, लाइसेंस को रिमूव कर दिया except for 18 industries. Further it was reduce to 5 industries, यानी पहले बोला 18 इंडस्ट्रीज में आपको लाइसेंस चाहिए, उसके बाद बोला कि सिर्फ 5 इंडस्ट्रीज के लिए आपको लाइसेंस चाहिए। और वो कौन सी थी 5 इंडस्ट्रीज? सबसे पहला अल्कोहल्स हो गई, ठीक है, cigarettes, defence items, industrial explosives और स्पेसिफाइड केमिकल्स। यानी ये सब बोल सकते हैं बहुत सेंसिटिव और बहुत ज्यादा हजार्डस प्रोडक्ट्स हैं, तो कहीं ना कहीं इसका कंट्रोल हम नहीं दे सकते हर किसी को, क्योंकि इकोनॉमिकली प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो इन 5 इंडस्ट्रीज के अलावा आपको जो भी इंडस्ट्री खोलनी है आपको कोई लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। सेकंड इसके अंदर आया decrease in role of public sector, यानी आपने अगर आपको याद हो जब हमने पढ़ा था आईपीआर 1956 में जो स्केड्यूल ए की इंडस्ट्रीज थी उसमें 17 इंडस्ट्रीज रिजर्व करी गई थी पब्लिक सेक्टर के लिए। अब इससे प्रॉब्लम क्या क्रिएट हुई, वो जो पीएसयूज थी वो बहुत ज्यादा लॉसेज इनकर करने लग गई थी एंड अब टाइम आ चुका था जो हमने रिजर्वेशंस प्रोवाइड करा था वो 17 इंडस्ट्रीज को उसको रिड्यूस करने के लिए। तो हमने क्या करा, जो 17 इंडस्ट्रीज पब्लिक सेक्टर के लिए रिजर्व थी उसको पहले रिड्यूस करा 8 में, फिर अब रिड्यूस कर दिया 3 में, यानी सिर्फ और सिर्फ 3 इंडस्ट्रीज ऐसी होंगी जो पब्लिक सेक्टर एक्सक्लूसिवली ओन करेगी। और वो 3 इंडस्ट्रीज कौन सी थी? एटॉमिक एनर्जी, रेलवेज और डिफेंस के जितने भी इक्विपमेंट्स हमारे होते थे, यानी पब्लिक सेक्टर का रोल कम करा गया। ठीक है, थर्ड हमारे पास आया डी रिजर्वेशन अंडर एसएसआई, यानी जो गवर्नमेंट थी उसने पहले क्या करा था, कुछ रिजर्व्स करे थे प्रोडक्ट्स की, सिर्फ और सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज ही इनको प्रोड्यूस कर सकती है, जैसे कि जो हैंडलूम के प्रोडक्ट्स होते थे। बट अब प्रॉब्लम क्या हुई कि हमको उसकी बल्क में रिक्वायरमेंट होती थी जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज पूरा नहीं कर पा रही थी और हमारी इकोनॉमी ग्रो नहीं कर पा रही थी। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने बोला कि अब वो रिजर्वेशन हट चुका है, अब हर कोई इंडस्ट्री उन प्रोडक्ट्स को बना सकती है। सेकेंडली इसमें क्या करा गया, जो इन्वेस्टमेंट की सीलिंग लगाई गई थी हमें पता है कि वो 5 लाख थी, अब उसको इंक्रीज कर दिया गया था इसके अंदर 1 करोड़ में। तो ये दो चीजें पहली हमारे पास आई। उसके बाद ये बोला गया कि भैया जो इसमें प्राइसेस सेट होंगे वो गवर्नमेंट डिसाइड नहीं करेगी, डिसाइड कौन करेगी, market forces of demand and supply, यानी जिस भी प्रोडक्ट की जितनी डिमांड होगी एंड उसके हिसाब से जितनी उसकी सप्लाई आ रही होगी, जो भी उससे प्राइस निकल के आएगा उसके बेसिस पे जो भी होगा प्राइस सेट हो जाएगा। तो ये तीन चीजें इसके अंदर बोली गई। सबसे पहला इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज करा 5 लाख से 1 करोड़ में। सेकेंडली डी रिजर्व करे जो भी प्रोडक्ट स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए रिजर्व करे गए थे। And lastly market was allowed to determine prices, यानी डिमांड एंड सप्लाई के जो मार्केट फोर्सेस होते हैं उनके थ्रू अब प्रोडक्ट्स के प्राइसेस डिटरमाइन होने लग गए थे।
राइट। फोर्थ हमारे पास आया MRTP एक्ट 1969। इसकी फुल फॉर्म है मोनोपोली रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस। यानी इसमें क्या बोला गया ना, ये भी कहीं ना कहीं इसी चीज को बोल रहा था कि अगर आपको कोई नई इंडस्ट्री स्टैब्लिश करनी है, आपको एक्सपेंशन करना है, आपको कोई दो इंडस्ट्रीज मिलके एक साथ खोलनी है, तो आपको कोई भी लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। ये इसलिए बोला गया ताकि मोनोपोली कंट्रोल ना हो जाए हमारी इकोनॉमी में। यानी अगर सिर्फ अगर एक ही इंडस्ट्री या गिनी चुनी इंडस्ट्रीज रहेगी तो उसका मोनोपोली कंट्रोल हो सकता है, और इसी चीज को रोकने के लिए ये एमआरटीपी एक्ट लाया गया। तो यही बोल रहा है कि कोई भी लाइसेंस की जरूरत नहीं है एक्सपेंशन करने के लिए, स्टैब्लिशमेंट करने के लिए, एज वेल एज किसी भी दो इंडस्ट्रीज को मर्ज अप करके खोलने के लिए, ठीक है। अब ये जो एमआरटीपी एक्ट है, इस नाम का कोई भी एक्ट नहीं है, अब इसको कन्वर्ट कर दिया है कंपटीशन एक्ट 2009 में, राइट। तो ये चार चीजें हमारी करी गई थी इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स के अंदर। तो हमने पहला क्या डिस्कस कर लिया, इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स। अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स। देखो फाइनेंशियल सेक्टर मैंने ऑलरेडी बताया है, रिलेट करता है जितने भी हमारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं जो फाइनेंस में डील करते हैं या पैसों के टर्म्स में डील करते हैं। एंड इसमें क्या क्या आते हैं, इट इंक्लूड्स जितने भी कमर्शियल बैंक्स होते हैं वो क्या करते हैं, डिपॉजिट कलेक्ट करते हैं, लोन्स प्रोवाइड करते हैं इन टर्म्स ऑफ फाइनेंस या पैसों के टर्म्स में। सेकेंडली स्टॉक एक्सचेंज ऑपरेशंस, यानी जितनी भी हम बोल सकते हैं financial institutions, shares, bonds, debentures, इसमें डील करते हैं, वो भी इसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के अंदर आते हैं, राइट। अब हमारा जो हेड है इस टाइम पे फाइनेंशियल सेक्टर का हेड कौन है, वो हमें पता है क्या है, सेंट्रल बैंक। और सेंट्रल बैंक क्या है, RBI, reserve bank of India. और ये स्टैब्लिश कब हुआ था ये पता होना चाहिए, 1 अप्रैल 1935 में ये स्टैब्लिश हुआ था। ये बेसिक चीज हमको पता होनी चाहिए। अब ये फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर रिफॉर्म्स क्या लाए गए, इसके अंदर टोटल 4 रिफॉर्म्स लाए गए थे, जिसमें सबसे पहला हमारे पास था change in role of RBI. यानी 1991 से पहले आरबीआई एज अ रेगुलेटर की तरह काम करता था, यानी वो रेगुलेशंस बनाता था और बहुत ज्यादा कंट्रोल करता था अपने नीचे जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस या बैंक्स हुआ करते थे। अब 1991 पॉलिसी के बाद ये बोला गया कि अब आप सिर्फ रेगुलेट और कंट्रोल नहीं करोगे, अब आप फैसिलिटेटर बनोगे, यानी आप फैसिलिटीज प्रोवाइड करोगे और एनकरेज करोगे जो भी कमर्शियल बैंक्स या नीचे बैंक्स हैं कि वो अपने डिसीजंस खुद ले, आप उनमें इंटरफेयर नहीं करोगे। यही चीज इसके अंदर लाई गई। तो क्या बोल रहा है, RBI's role was shifted from regulator to facilitator. ये दो इंपॉर्टेंट कीवर्ड जरूर याद रखना। इसके अंदर hence financial sector was allowed to make decisions without consulting the RBI, यानी अब आरबीआई की हर बार कंसल्टेशन लेने की जरूरत नहीं है। सबसे बड़ा एग्जांपल इसका यही है कि यार पहले जो होता था कमर्शियल बैंक्स को जो इंटरेस्ट रेट सेट करना होता था वो आरबीआई से पूछ के करना पड़ता था, बट इस पॉलिसी के आने के बाद कमर्शियल बैंक्स के पास ये फ्रीडम हो गई कि जो भी उसको इंटरेस्ट रेट रखना है वो रख सकती है, उसको आरबीआई से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यही आया change in role of RBI, regulator से फैसिलिटेटर।
सेकंड आया ओरिजिन ऑफ प्राइवेट बैंक्स, यानी 1991 से पहले हमारे पास सिर्फ पब्लिक सेक्टर के बैंक्स ही अवेलेबल हो पाते थे, बट इस पॉलिसी के आने की वजह से नए नए प्राइवेट बैंक्स भी खुले। और ये जो प्राइवेट बैंक्स होते थे ये सिर्फ इंडियन बैंक्स नहीं होते थे, as well as foreign banks भी यहाँ खुलने लग गए। जैसे एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे आपका आईसीआईसीआई जो इंडियन प्राइवेट बैंक है, सेकेंडली फॉरेन के private bank HSBC, that is Hong Kong and Shanghai banking corporation. तो दोनों तरह के banks private Indian as well as foreign banks develop होने लग गए। अब इस वजह से पता है क्या हुआ, कंज्यूमर्स को बहुत ज्यादा बेनिफिट मिला, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अब नए नए बैंक्स डेवलप्ड हो रहे हैं तो कंपटीशन उनके बीच में बहुत ज्यादा इंक्रीज होगा एंड हर कोई चाहेगा कि हम कम से कम इंटरेस्ट पे लोन प्रोवाइड करना चालू करें, एंड इस वजह से कंज्यूमर्स को काफी ज्यादा बेनिफिट हुआ ये कंपटीशन इंक्रीज होने की वजह से। तो यही बोल रहा है it benefited the consumers by increasing competition. Competition increase करने की वजह से कंज्यूमर्स को काफी सारा बेनिफिट हुआ, राइट। तो तीसरा हमारे पास इसके अंदर है increase in limit of foreign investments, यानी कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स मतलब क्या होता है, जनरल सेंस में जो हम बाहर की कंट्रीज में पैसा लगाते हैं उसको हम बोलते हैं फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स। अब फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स दो टाइप की होती है, एक होती है एफडीआई और एक होती है एफआईआई। एफडीआई मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स, यानी जब वो जो इन्वेस्टमेंट्स हम लोग अपनी खुद की इंडस्ट्री उस कंट्री में स्टैब्लिश करके करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल डोमिनोज है। अब डोमिनोज ने हमारे वहाँ इन्वेस्टमेंट्स करी है, उसने अपनी खुद की ब्रांच फिजिकली हमारी कंट्री में खोल रखी है, that is foreign direct investments. FII क्या होता है? फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट, यानी जब हम दूसरी कंट्री के शेयर्स में पैसा लगाते हैं, उसकी कंपनी में शेयर्स में पैसा लगाते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट्स। यानी जब हम दूसरी कंट्री के कंपनी के शेयर्स को परचेज करते हैं या उसमें पैसा लगाते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट्स। तो अब यही बोल रहा है कि यहाँ पे जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स है उसको रेस कर दी गई अराउंड 74%, जो कि पहले 51% थी, उससे पहले तो और भी कम थी, फिर इंक्रीज करी 51% पे और अब इंक्रीज कर दी 74% पे। उसके आगे क्या बोल रहा है, FII like merchant bankers, mutual funds were now allowed to invest in Indian financial markets, यानी उनको इन्वेस्टमेंट्स करने की अलाउमेंट मिल गई थी, यानी वो शेयर्स परचेस कर सकते थे हमारी कंट्री के, FII foreign institutional investments, right. तो यही बोल रहा है इंक्रीज करा फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स की लिमिट को। फोर्थ है ईज इन एक्सपेंशन प्रोसेस। देखो इसमें क्या बोला गया कि अब जितने भी कॉमर्शियल बैंक्स हैं, छोटे मोटे बैंक्स हैं, वो अपनी खुद की ब्रांचेस खोल सकती है हर जगह पे without the approval of RBI. RBI बोलता है कि आपको जहाँ पे भी ब्रांचेस खोलनी है आप खोल सकते हो, बट कुछ बेसिक जो मेरी गाइडलाइंस है उसको फॉलो कर लो, उसके बाद आपको कोई नहीं टोकने वाला, आपको कोई अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सिंपल भाषा में यही बोला, banks were allowed to set up new branches without the approval of RBI. नई ब्रांचेस आप खोल सकते हो आरबीआई के अप्रूवल के बिना, कुछ बेसिक गाइडलाइंस को फॉलो करने के बाद। तो ये चार हमने पढ़े किसके अंदर, रिफॉर्म्स अंडर फाइनेंशियल सेक्टर्स, जो कि change in role of RBI, origin of private banks, increase in limit of foreign investments and ease in expansion process. तो ये दो हमने कवर कर लिए रिफॉर्म्स लिबरलाइजेशन के अंदर, जो कि क्या है, इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स और दूसरा फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स।
थर्ड है टैक्स रिफॉर्म्स। अब हम डिस्कस कर लेते हैं टैक्स रिफॉर्म्स को। टैक्स रिफॉर्म्स, देखो टैक्स रिफॉर्म से हमने क्या करा, चेंजेस लाए अपने टैक्स के स्ट्रक्चर में, यानी हमने कहीं ना कहीं टैक्सेस को काफी ज्यादा रिड्यूस करा एंड टैक्सेस से रिलेटेड कुछ चेंजेस हमारी इकोनॉमी में करे। तो क्या बोल रहा है, means changes in the tax structure of government. अब टैक्सेस जो होते हैं ना वो दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं डायरेक्ट टैक्सेस और एक होते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस। डायरेक्ट टैक्सेस वो टैक्सेस होते हैं जो हम किसी इंडिविजुअल की इनकम पे लगाते हैं। जैसे मेरी एक तारीख को सैलरी आई या इनकम आई, उसमें जो टैक्स कटेगा वो है डायरेक्ट टैक्स। सिमिलरली अगर कोई कंपनी प्रॉफिट कमा रही है तो उस पर जो कॉर्पोरेशन टैक्स करता है उसको हम लोग बोलते हैं डायरेक्ट टैक्स, यानी इंडिविजुअल इनकम पे जो करता है। So taxes on income of individuals and profits of business, जो टैक्सेस कटेंगे उसको हम बोलेंगे डायरेक्ट टैक्सेस। सेकंड है इनडायरेक्ट टैक्सेस। इनडायरेक्ट टैक्सेस वो टैक्सेस होते हैं जो करते हैं आपके कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में, यानी आपने कोई गुड्स परचेस करी या सर्विस परचेस करी, उसमें जो टैक्स कटा उसको बोला हमने इनडायरेक्ट टैक्स। फॉर एग्जांपल समझ लो यहाँ पे क्यूब रखा हुआ है, जब मैंने इसको परचेस करा होगा तो इसमें जो टैक्स ऑलरेडी इंक्लूडेड होगा वो मैंने डायरेक्टली गवर्नमेंट को नहीं पे करा, मैंने ये चीज खरीदी इस वजह से मेरे को टैक्स देना पड़ा, इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो यही बोल रहा है taxes on consumption expenditure imposed on goods and services. सबसे बड़ा इसका एग्जांपल क्या है, GST, goods and service tax. तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर पर तो जो टैक्स लगता है उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो अब इसके अंदर चेंजेस क्या करे गए वो हम लोग समझ लेते हैं। आपको नोट करना है कर लो, ठीक है, मैं एक सेकंड के लिए हट जाता हूं। अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं जो चेंजेस हम लोग टैक्स रिफॉर्म्स के अंदर लाए थे। टोटल तीन थे। पहला है रेशनलाइजेशन ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस, यानी हमने रिड्यूस करा अपने टैक्स रेट को ताकि हम गवर्नमेंट की इनकम को इंक्रीज कर सके। भैया टैक्स रेट रिड्यूस करने से गवर्नमेंट की इनकम कैसे बढ़ेगी? देखो क्या होता था, जब गवर्नमेंट टैक्स रेट बहुत ज्यादा रखती थी तो लोग अपनी इनकम को छुपाते थे, वो नहीं चाहते थे कि वो टैक्स दे, इसलिए गवर्नमेंट ने क्या करा, अपने टैक्स रेट को रिड्यूस करा सो that लोग अपनी इनकम खुद से शो करें कि ये हमारी इनकम है और हम टैक्स भरने को तैयार है, क्योंकि आपने टैक्स रेट ही ऐसा रखा है कि सब लोग पे करने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो क्या करा गया, रिड्यूस करा गया टैक्स रेट। तो क्या बोल रहा है, reduction in taxes to increase government income, यानी इसमें टैक्स रेट को रिड्यूस करा गया था गवर्नमेंट की इनकम बढ़ाने के लिए। People voluntary disclose their income, यानी पीपल ने खुद से ही अपनी इनकम को डिस्क्लोज करना चालू करा, राइट। सेकंड था हमारे पास रिफॉर्म्स इन इनडायरेक्ट टैक्सेस, यानी पहले क्या होता था हमारे पास बहुत अलग-अलग टाइप के इनडायरेक्ट टैक्सेस होते थे, जैसे वैट हो गया, value added tax, sales tax हो गया, ट्रांसपोर्टेशन का अलग टैक्स। तो इन सारे टैक्स को क्या करा, कंपाइल करके एक सिंगल टैक्स हमने बना दिया जिसको हमने बोला GST, goods and services tax. तो यही बोल रहा है to facilitate a common tax system, यानी सिर्फ और सिर्फ एक ही टैक्स हो, ऐसे 10-15 टैक्स होंगे तो जो कंज्यूमर है वो भी बहुत ज्यादा उस चीज से परेशान हो जाएगा, राइट। तो ये बोला, इसका एक मोटो भी था, आपको एक बार बताऊं तो इसका मोटो था वन नेशन वन टैक्स, यानी एक नेशन का सिर्फ और सिर्फ एक ही टैक्स होना चाहिए, इसका मोटो भी था। उसके बाद तीसरा आया सिंप्लीफिकेशन इन प्रोसेस।
यानी पहले क्या होता था ना, जब आपको टैक्स बना होता था तो आपको बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस के थ्रू होके जाना पड़ता था, आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स फिल करने पड़ते थे, आपको लंबी लंबी लाइनों में लगना पड़ता था, जिस वजह से लोग इसको अवॉइड करते थे टैक्स को भरने को। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, इसको बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई कर दिया। अगर हम आज के टाइम पे बात करें तो हम बैठे-बैठे घर में ऑनलाइन 5 से 10 मिनट के अंदर अपना आईटीआर फाइल कर सकते हैं। तो ये इसलिए करा गया ताकि लोग खुद से टैक्स भरना चालू करें और गवर्नमेंट का रेवेन्यू इंक्रीज हो थ्रू टैक्सेस। तो यही बोल रहा है, in order to encourage people to pay taxes many procedures have been simplified. यानी प्रोसीजर को बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई कर दिया सो that consumer जो हैं वो खुद से टैक्सेस पे करना चालू करें। तो ये तीन चीजें हमने करी किसके अंदर, मेजर टैक्स रिफॉर्म्स के अंदर, राइट। तो ये आप तब तक नोट कर लो, मैं एक सेकंड के लिए हट जाता हूं। अब हमने डिस्कस कर लिया अपने टैक्स रिफॉर्म्स। अब हमारे पास जो नेक्स्ट रिफॉर्म आया वो आया foreign exchange reforms. Foreign exchange मतलब हमारी करेंसी के अलावा जितनी भी करेंसीज है वो फॉरेन एक्सचेंज के अंदर आती है। यानी हमने यहाँ पे रिफॉर्म्स लाए रिलेटेड टू करेंसीज, जैसे डॉलर हो गया, यूरो हो गया, या एक्सचेंज रेट से रिलेटेड हम लोग रिफॉर्म्स इसके अंदर लेकर आए। और इसके अंदर मात्र दो चीजें आई। सबसे पहला था डीवैल्यूएशन ऑफ रुपी, यानी हमने अपनी करेंसी को डीवैल्यूएट करना चालू करा। दैट मींस डीवैल्यूएशन मतलब क्या होता है, अपनी करेंसी की वैल्यू को गिरा देना in respect to another currency. For example समझना, पहले one dollar is equal to seventy rupees होता था, अब क्या होता है, one dollar is equal to seventy five rupees, यानी हमारी करेंसी की वैल्यू डीवैल्यूएट हुई। क्यों? क्योंकि भैया पहले एक डॉलर परचेस करने के लिए हमको सत्तर रुपए देने पड़ते थे, अब वही डॉलर परचेस करने के लिए हमको पिछहत्तर रुपए देने पड़े, यानी हमारी करेंसी की हैसियत क्या हो रही है, कम हो रही है, यानी वो डीवैल्यूएट हो रही है। अब क्या बोल रहा है, it led to increase in exports. अब भैया इससे एक्सपोर्ट्स कैसे बढ़े, समझना एक बात को। पहले वो एक डॉलर में सत्तर रुपए के गुड्स हमसे ले जाते थे, अब वही सेम डॉलर में वो हमसे पिछहत्तर रुपए के गुड्स ले जा रहे हैं। दैट मीन्स उनको लालच आया, अच्छा सस्ती चीजें मिल रही हैं तो हम ज्यादा से ज्यादा अपनी कंट्री में इंपोर्ट्स कराएं। तो उनने इंपोर्ट करा, यानी हमारा एक्सपोर्ट बढ़ा, और एक्सपोर्ट बढ़ने की वजह से एक सबसे अच्छी चीज क्या होती है, उनकी करेंसी हमारे पास आई, यानी कि फॉरेन एक्सचेंज हमारी कंट्री में आना चालू हुआ। तो यही बोल रहा है, it led to increase in exports, hence resulted in increased foreign exchange. इस वजह से क्या हुआ, फॉरेन एक्सचेंज हमारी कंट्री में इंक्रीज हुआ। आपको ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, जो मैंने यहाँ पे हैंड रिटर्न या सॉरी जो पीपीटी में लिखा है सिर्फ उतना ही लिखने की जरूरत है, वो तो बस मैं आपको समझा रहा था, ठीक है। सेकेंड जो इसके अंदर चीज आई वो था market determination of exchange rate. यानी पहले क्या होता था, जो ये एक्सचेंज रेट मैंने बोला कि one dollar is equals to one dollar is equals to seventy rupees, ये कौन डिसाइड करता था? ये डिसाइड करती थी गवर्नमेंट। लेकिन यानी इस पॉलिसी के आने के बाद जो ये एक्सचेंज रेट था ये कौन डिसाइड करती थी? Market forces of demand and supply. यानी जिस करेंसी की जितनी डिमांड होगी उस हिसाब से जितनी उसकी सप्लाई होगी और जो भी उससे प्राइस निकल के आएगा वही एक्सचेंज रेट डिटरमाइन करता था।
इस वजह से क्या होता था, जो बाहर के इन्वेस्टर्स होते थे या बाहर के जो लोग हमारी कंट्री से इंपोर्ट करवाना चाहते थे, उनको एक अच्छा साइन मिला कि भैया यहाँ पे गवर्नमेंट ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करती है, सब कुछ मार्केट फोर्सेस के बेसिस पे ही डिसाइड होता है और उनको एनकरेजमेंट मिली कि वो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी कंट्री में इन्वेस्ट करे एंड हमसे इंपोर्ट्स करवाए, राइट। तो यही बोल रहा है market forces were allowed to determine the exchange rate, यानी मार्केट फोर्सेस अब डिटरमाइन करता था एक्सचेंज रेट को। Now government didn't decided the exchange rate, government यहां पे अब बीच में इंटरफेयर नहीं करती है। तो ये बोला गया फॉरेन एक्सचेंज रिफॉर्म के अंदर। आप इसको नोट कर लो, मैं एक सेकंड के लिए हट जाता हूं। तो ये हमने डिस्कस करा फॉरेन एक्सचेंज रिफॉर्म्स। अब जो हमारे पास लास्ट रिफॉर्म, लास्ट रिफॉर्म जो बचा है वो है trade and investment policy reforms, यानी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड हम कुछ चेंजेस लेकर आए थे, उसको हम लोग इसमें डिस्कस करने वाले हैं। देखो, इससे पहले हमने क्या देखा था, हमने इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की पॉलिसी फॉलो करी थी जिसमें हमने बहुत सारे टेरिफ एंड कोटास लगाए थे सो that हम अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्ट कर सकें। लेकिन बात यहां पे निकल के आती है कि कब तक हम उनको प्रोटेक्ट करेंगे, कब तक हम उनको पालते रहेंगे, कभी ना कभी तो हमें ये रेस्ट्रिक्शंस हटानी पड़ेंगी। एंड इस वजह से क्या हो रहा था ना, डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज भी इसका बहुत ज्यादा गलत फायदा उठा रही थी, क्योंकि वो अपने आप को ग्रो ही नहीं कर रही थी, क्योंकि उनको दिखता था यार कोई कंपटीशन ही नहीं है, सारे गुड्स जो बाहर से आ रहे हैं वो तो ऑलरेडी महंगे हैं और कोई इसको परचेस करेगा ही नहीं, तो वो अपने आप को कभी इंप्रूव करने का ट्राई ही नहीं करा। ठीक है, तो यही बोल रहा है previously there were lot of taxes and quotas on import and export. बहुत सारे टैक्सेस और कोटास लगे थे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे टू प्रोटेक्ट डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज, ताकि हम डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्ट कर सकें। अब बात आती है ये इनिशिएट क्यों करे गए थे, जो trade and investment policy reforms को क्यों लाया गया था। बेसिक से हमारे तीन रीजन है। सबसे पहला है to increase in international competitiveness, ताकि कंपटीशन बढ़े। ऑब्वियसली बात है कंपटीशन बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, अगर हमारे अपनी इंडस्ट्री को ग्रो करना है, बाहर से कंपटीशन आएगा, गुड्स सस्ते में आएंगे, तो हमें उनसे कॉम्पीट करना पड़ेगा। तो पहला पॉइंट ये बोला गया टू इंक्रीज इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिवनेस। बहुत बेसिक पॉइंट्स है यार, इसमें उतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। Second, to promote foreign investments and technology in the economy, यानी बाहर से टेक्नोलॉजी लाना, नई नई टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना, वो इसका एक और इंपॉर्टेंट रीजन था। Third, to promote efficiency of local industries and adoption of modern technologies. अब हम बाहर से जो इंपोर्टेड गुड्स लेंगे या फिर हम बोल सकते हैं रॉ मटेरियल्स लेंगे, वो सस्ते में आएंगे, तो उसको जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज या लोकल इंडस्ट्रीज हैं वो भी उसको परचेस कर सकती है और अपना अच्छा खासा एफिशिएंसी इंप्रूव कर सकती है प्रोडक्शन करके। तो ये तीन बेसिक पॉइंट्स बोले गए। सबसे पहला इंटरनेशनल कंपटीशन बढ़ा के, सेकेंडली नई नई टेक्नोलॉजीज लाके हमारी कंट्री में इन्वेस्टमेंट्स करा के, एंड लास्टली लोकल इंडस्ट्रीज की एफिशिएंसी को इंप्रूव करा के। So these were the basic points जो इनिशिएट करी गई थी ये ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट पॉलिसी।
राइट। तो इसके अंदर जो चीजें आई वो देख लेते हैं। सबसे पहला था removal of quantitative restrictions on imports and exports. यानी आपको याद होगा जो हमने इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी पढ़ी थी उसमें क्या होता, हमने कोटा लगाए थे, दैट इज क्वांटिटेटिव रेस्ट्रिक्शंस। जैसे कि उसमें हमने बोला था कि हम सिर्फ और सिर्फ हजार बाइसाइकिल ही हम लोग इंपोर्ट करेंगे, तो वो सारे रेस्ट्रिक्शंस या वो सारे कोटा हमने कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा रिड्यूस करे। एंड इसका एक बहुत अच्छा एग्जांपल ये है कि हम जितने भी agricultural products as well as जितने भी कंज्यूमर प्रोडक्ट्स हम इंपोर्ट करते थे उसमें सारे रेस्ट्रिक्शंस क्वांटिटेटिव हटा दिए गए थे अप्रैल 2001 में। वेरी इंपॉर्टेंट डेटा, अप्रैल 2001 में सारे क्वांटिटेटिव रेस्ट्रिक्शंस एग्रीकल्चर और कंज्यूमर गुड्स पे हटा दिए गए थे। तो यही बोल रहा है quotas on imports and exports were reduced, और ये दो एग्जाम्पल थे, इसमें पूरी तरीके से हटा दिए गए थे अप्रैल 2001 में। जो मैंने यहां पे लिखा है ना, सेम टू सेम आप लिख के आ जाना, बिल्कुल आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। सेकंड है रिमूवल ऑफ एक्सपोर्ट ड्यूटीज। देखो हम लोग जो एक्सपोर्ट करते थे प्रोडक्ट्स उसमें बहुत सारी ड्यूटीज या टैक्सेस लगते थे, जिस वजह से क्या होता था जो प्रोडक्ट्स हम लोग एक्सपोर्ट करते थे वो महंगे हो जाते थे। फॉर एग्जाम्पल हमने कोई गुड बनाया सौ रुपए का और हमने उसको बाहर भेजा, उस पर टैक्स लग के वो बन गया वन फिफ्टी रुपीज का, यानी अब इतना महंगा प्रोडक्ट हो गया तो कौन उसको परचेस करना चाहेगा, जिस वजह से कहीं ना कहीं हमारे प्रोडक्ट्स अपनी मार्केट में कॉम्पिटिटिवनेस खो रहे थे। तो इसी इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिवनेस को मेंटेन करने के लिए जितने भी एक्सपोर्ट पे टैक्सेस लगाए जाते थे वो हटा दिए गए, यानी रिमूव कर दिए गए। तो यही बोल रहा है to increase competitive position of Indian goods in the international market, ताकि इंटरनेशनल मार्केट में हमारे जो गुड्स हैं उनके कॉम्पिटिटिव पोजीशन बन सके। ठीक है, थर्ड हमारे पास आता है रिडक्शन इन इंपोर्ट ड्यूटीज, यानी इसमें हमने ये बोला कि जो भी गुड्स हम इंपोर्ट करेंगे उसमें टैक्सेस कहीं ना कहीं काफी ज्यादा रिड्यूस हो जाएंगे। इस वजह से क्या होगा, कंपटीशन बहुत ज्यादा इंक्रीज होगा। क्यों? क्योंकि भैया बाहर से जो प्रोडक्ट आ रहे हैं पहले तो वो महंगे होके आते थे, जिस वजह से हमारे जो इंडियंस थे वो उसको कहीं ना कहीं परचेस करने में कतराते थे, लेकिन अब सारे टैक्सेस काफी ज्यादा तक रिड्यूस कर दिए हैं, तो कहीं ना कहीं जो हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज हैं उनके प्रोडक्ट्स को उनके साथ कंपीट करना पड़ेगा इन टर्म्स ऑफ प्राइसेस, तो अपनी क्वालिटी उनको इंप्रूव करनी पड़ेगी एट एनी कॉस्ट। तो यही बोल रहा है इंप्रूव द कंपटीशन। सेकंड में बोल रहा है enable domestic industries to import raw materials at low rate. अब जो यही बात यहाँ पे एक बेनिफिट में ये निकल के आई कि जो गुड्स, जो रॉ मटेरियल्स वो इंपोर्ट कर रहे हैं वो सस्ते में कर सकते हैं, क्योंकि पहले अगर जब उनको इंपोर्ट करना होता था तो टैक्सेस लग के आते थे और वो महंगे हो जाते थे, बट अब रॉ मटेरियल्स वो सस्ते में ले सकते हैं क्योंकि इंपोर्ट ड्यूटीज को हमने काफी ज्यादा क्या कर दिया है, रिड्यूस कर दिया गया है, राइट। फोर्थ हमारे पास आया relaxation in import licensing system, यानी पहले अगर किसी कंट्री को हमारी कंट्री में कुछ इंपोर्ट करवाना होता था या सामान भेजना होता था तो उसको लाइसेंसेस की जरूरत पड़ती थी, जिसको इसके अंदर बिल्कुल एबॉलिश कर दिया था सो that कंपटीशन हमारी इकोनॉमी में इंक्रीज हो। बट अभी भी जो हजार्डस प्रोडक्ट्स हैं उसको इंपोर्ट करने के लिए लाइसेंसेस की जरूरत पड़ती थी। यार हम अपनी खुद की इंडस्ट्रीज तक को हजार्डस प्रोडक्ट्स बनाने नहीं दे रहे हैं तो बाहर की इंडस्ट्री से तो हम घंटा इंपोर्ट करेंगे हजार्डस प्रोडक्ट्स को। तो इसमें यही बोला गया कि भैया जो इंपोर्ट लाइसेंसिंग सिस्टम था उसको अबॉलिश कर दिया गया except in case of hazardous industries. Hazardous industries के अलावा आप कोई भी इंपोर्ट लाइसेंसिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप बढ़िया करके भेज सकते हो हमारी कंट्री में। उसके बाद बोल रहा है encourage domestic industries to import raw materials at better prices. Same चीज वही बोली, लाइसेंसिंग सिस्टम हट गया तो उन लोगों ने रॉ मटेरियल्स भी भेजा होगा, तो जो हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को काफी ज्यादा यूज में आया एंड कम प्राइसेस में मिलना लग गया एंड बी मोर कॉम्पिटेटिव। अब जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज ने वो रॉ मटेरियल्स यूज करा और अपनी इंडस्ट्रीज का प्रोडक्शन इंक्रीज करा एंड कॉम्पिटेटिव पोजीशन बनाई अपनी मार्केट में और कॉम्पिटेटिव बने, राइट। तो ये चार चीजें हमने देखी किसके अंदर, trade and investment policy reforms के अंदर। तो हमने सारे डिस्कस कर लिए जितने भी रिफॉर्म्स थे लिबरलाइजेशन के अंदर। I know थोड़ा वीडियो लंबा चले गया होगा, बट मैं ये चाहता था कि सब लोग हम इस वीडियो के अंदर ही कवर कर लें। आई होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी and if you understood everything यार मेरे को कमेंट डाउन करके बता देना, जो पांच रिफॉर्म्स हमने लिबरलाइजेशन के अंदर लाए थे उसको कमेंट डाउन कर देना, सो दैट मेरे को भी लग सके कि हाँ आप उस चीज को रिस्पॉन्ड कर रहे हो, ठीक है। तो this is all for this video. Next part हम लोग इसका कवर करेंगे अगली वीडियो में और उसमें हम इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर देंगे। Till then all the best.
चल रही है शूटिंग।
चलिए ये भाई बस कट रही है जिंदगी।
कट रही है।
अरे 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 हिस्ट्री डिलीट करी जा रही है, कोई बात नहीं भाई, कर रहे यार। कमेंट पढ़ते नहीं यार वीडियो में, पता नहीं क्यों। तो खाली वीडियो देख के चलाते हैं, कमेंट नहीं करते हैं यार। वैसे मैं भी, मैंने भी नहीं करा सकता किसी की वीडियो में कमेंट, वो बोलते रहते थे कमेंट कर दो कमेंट कर दो, मैंने तो डिसलाइक करके चल जाऊंगा, कमेंट नहीं करूंगा।
चल चालू है।
ऑन है कैमरा?
हाँ।
माँ कसम के?
हाँ, देख ले।
बट मेरे को अब गलत लग रहा है पता सीन ऊपर में ना डाल दे यार जो मैंने बोला अभी।
क्यों?
कहते तू होता कौन है कहने वाला, कहते कौन बातें तेरी सुनने वाला, मुझको ना लेना देना इससे जितने नकली बैठे घर पे सबको एक साथ किया डिसमिस। किया डिसमिस, सबको एक साथ किया डिसमिस।